और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की, सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे आखों के फड़कने के बारे में सामुद्रिक शास्त्र के अरुसार दाई आख का फड़कना पूरुशों के लिए शुब माना जाता है जबकि बाई आख का फड़कना महिलाओं के लिए शुब माना जाता है यदि पूरुशों की दाई आख की उपरी पलक और भावें फड़कती हैं तो माना जाता है कि उनके मन की सारी च्छाय पूरी हो जाती है और पदोन्नति वा धनलाब होता है परन तो अगर महिलाओं की दाई आख की उपरी पलक और भावें फड़कें तो उनके लिए ये अशुब माना जाता है और उनके काम भिगर सकती है वहीं अगर इस्तियों की बाई आख की पलक और भावें फड़कें तो उनके लिए ये शुब माना जाता है लेकिन पूर्षों के लिए ये इस्टिती बिल्कुल उटी हो जाती है पूर्षों की किसी पुराने दुष्वन से कहा सुनी हो सकती है या किसी से दुष्वनी बढ़ सकती है सामुद्रिक शास्तर में इत्री चर्चा आपों के फड़तने के बारे में